नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को बहुत सारा प्यार। मैं ChefPoonam आपके अपने चैनल पे लेके आई हूँ वट सावित्री की पूजा में चढ़ाए जाने वाले गुड़ से बनने वाले बरगद। ये बाहर से सख्त और अंदर से सॉफ्ट होते हैं, खाने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं। तो चलिए फटाफट बनाना सीख लेते हैं।
जो मेरे चैनल पे नए हैं, चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे मेरे नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।
सबसे पहले हमें लेना है एक कप आटा। एक कप पानी में हमें एक कप गुड़ को अच्छी तरीके से घोल लेना है। आप इसे भिगो के भी रख सकते हैं और इसे छन्नी से छान लेंगे। टू टेबल स्पून हम घी का यूज़ करेंगे मोयन के लिए। वन टीस्पून कोकोनट पाउडर का यूज़ करेंगे। वन टीस्पून हम इसमें मोटी वाली जो सौंफ होती है उसका यूज़ करेंगे। वन टेबल स्पून वाइट वाले तिल, आप ब्लैक तिल भी ले सकते हैं। वन टीस्पून इसमें इलायची पाउडर का यूज़ करेंगे। सॉल्ट वन फोर टीस्पून। एक बाउल में हमें आटा जो हमने लिया था एक कप, उसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसमें हमें तिल जो वाइट वाले थे उसे ऐड कर देना है। इसके साथ हम इसमें कोकोनट पाउडर भी ऐड कर देंगे, इलायची पाउडर ऐड करेंगे, सॉल्ट ऐड करेंगे। अब इसमें हम सौंफ ऐड करेंगे। ड्राई इंग्रेडिएंट्स को पहले हल्का सा मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें हम मोयन के लिए घी ऐड करेंगे। घी हमें थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करते जाना है और मिक्स करते जाना है। इससे जो है ये अच्छी तरीके से इसमें मिक्स हो जाएगा और इसमें उतना ही मोयन डालना है जितने में ये बाइंड हो जाए। ये देखिए बहुत अच्छी तरीके से जो है इसमें हमने मोयन डाल दिया है। अब इसमें हम गुड़ का जो पानी था थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करते जाएंगे और इसका अच्छा सा एक डो तैयार करेंगे। ये जो है बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। vat savitri की पूजा में बरगद चढ़ाए जाते हैं, इसलिए हम बरगद का शेप देंगे, छोटे-छोटे से बरगद बना लेंगे। और ये देखिए हमने जो है बरगद बना लिया है। ऐसे ही हम सारे बरगद को पहले बना के तैयार कर लेंगे। ऑयल को हमने गरम कर लिया है। इसमें जो हमने बरगद बना के रखे थे उसे ट्रांसफ़र कर देंगे सारे। इसे हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे ही सेकना है और हाई फ्लेम पे बिल्कुल ना सेके, वरना बाहर से कुक हो जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। अब ये एक साइड से कुक हो चुके हैं। अब इसे हम टर्न कर लेंगे। दोनों साइड से हमें अच्छी तरीके से कुक करना है, इसे गोल्डन कलर का करना है। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से कुक हो चुका है, काफ़ी अच्छा कलर आया है। ऐसे ही आप वट सावित्री पूजा के लिए गुड़ के बरगद बना सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा आपको पसंद आएंगे। तो इस वट सावित्री पूजा में आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I hope आपको बहुत पसंद आएगा।
वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे मेरे नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। अब मैं मिलूंगी अपनी एक नई रेसिपी के साथ।